कर दो कि सारे मेरे खाने के चाहने वालो आप सभी कस्वागत है एक और नहीं वीडियो में और वाई पुराने रूम में क्योंकि आज वीडियो यहीं से स्टार्ट कर रहे हैं उसकी वजा है यह क्योंकि इस चैनल की सबसे डिमांडेड वीडियो जो है वो आज हम शूट कर रह है और महेंगी फूट सीरीज का है यह पार्ट टू तो बस सोचते बत रहा हो हमारे साथ चलो और एक ऐसा होटल दिखाएंगे जो आपने नहीं देखा होगा पूरे मुदेफट अगर में नहीं है मैं कहूं मुदेफट अगर से डेली तक यह सबसे बेस्ट लग रहा है मेरे को अहेड ऑफ इस टाइम और इतना यूनीक तो आपको इसकी स्पेसिफिकेशन बताएंगे इतना मैं तारीफ क्यों कर रहा हूं रूफ करूंगा आज यार आप सभी को तो चलिए लेके चलते आपको लेट्स गो अपनी मोस्त अवेटेड नहीं मोस्त अवेटेड कहना गलत हो अब धूंडूंड या परिशान होगे है कहां मेरे को क्यों नहीं दिख रा फिर पता चला कि जस्ट ओपन हुआ है तो साथी साथ आप देख सकते हैं पहुंच चुके हैं हम बहुत ऑसम प्रॉपर्टी है जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया क्योंकि मैं एक द साथी आउटसाइड डाइनिंग है रेस्टरांट है मोर देन सिक्स बैंक्रिट्स हैं बाकी हमसे अच्छा तो एक और जने है जो बता पाएंगे वह हैं यहां के परस्नल जीम तो चलिए उनके पास चलते हैं उसके बाद आपको एक होटेल टूर देंगे आज पहले तो तो करता है आज मेरे बास वाके में एक ओनर है कि मैंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया और उसके बाद आप लोगों ने डिवांड किया तो आज मैं पलासा होडल का रिव्यू एंड है हूं तो साथ में हमाई साथ यहां के जीम है तो सर आपका नाम क्या है संदीब खोष्ला संदीब खोष्ला है माई साथ सो सर आप होटल के बाले में कुछ बताना चाहेंगे यह होटल जो है 5 acres of land पे पहला हुआ है अजय इस प्रमोटेट वाए तो ब्रॉडर्स ओके शुक जिंदल और मिस्टर श्रे जिंदल अच्छा यं है आपने महिनत से बनाया है without any professional advice okay and I'm really amazed as a professional yes yes the level of standard they have constructed is mind-blowing yes मैंने यहां का interface देखा थोड़ा बहुत वीडियो स्टार्टने से फहले तो मैं खुद अमेज हूँ मैं खुद एक हैचम का student हूँ हमें सब चीज पढ़ा ही जाती है वो सब बताया जाता है कि आपको यह measures देखने हैं यह चीजे देखने हैं पर अगर आप कहरें कि अगर एटाइम थी तो फॉफंक्शन फॉफंक्शन यह अब मैं फ्राउड ली कैसा कि मुल्फण हैं में इतना बड़ा बैंक्विट है तरीक से कन्विंशन सेंटर होगया है तो अरू थाउजन की कैसी अगर आपके पास तो बहुत अच्छी बात है अनुस पार्किंग यह अरण बड़ तो फॉफंक्शन पास तो फॉफंक्शन पास पास अठाइम हर चीज एक लेवल जो कहते हैं अपर लेवल हो रहा है हो चीज होगरी है तो आद में वारे में पॉस के बारे में आप अरब वारे में फिवी सेवन लूम है फिव्ति-सेवन उस तर्टिसेवन बार में लिडावा रॉटल का नम उन्सेल सारी ब्लयन में सब्तुत लिए हैं अरनीं Aberta So all of the world llawn構權 ब्लेहर क्जान में लिंग्के साथमिरा डाला ब्हुंत दुने सब्ड़ा हैं स्नम्सकित में दर्शा стать अमलतास है, it is a multi cuisine restaurant. So, उसके ताइमिंग्स क्या हो जा हूँ है? हमारी अब साथ जार बेराब ब्रेक्फास चार्ट हो जाता है. 7.30? 7.30 and then 11 o'clock, 11 p.m. भी तेक्ट जा वाउस्ट रॉर्टर. बहुती मालब special timing. मनलब 7.30 मंचे रेटरांट आपन भूला है रेस्टांट बागी काट्स बगारा हो जाते हैं तर रेस्टांट नहीं होता और अर्बेकपास्ट भूटे आपके पास या बुफे नहीं है नर्मल्रेकफास्ट भ्रूम्स आपैस पर अलागाट बेसेश special when we have the room that we can go too एक काहें है एक सब्सक्राइब फोस अधिया प्रूफे प्रिप्फस्काटि कर जेते हैं एक से बहुत अच्छा लगा तो वह स्वीद आमीड पर है भी रेस्टरांट आपर शोतली एंग एए घलिए विल बिल बेस्त पूल सुमिंग पूल कैफे लॉंच और बार इंदेक्स में है लिग्स छेलिग वागे चालते हैς आपको रोम्स और बैंक्विर्स जिखाते हैं फिर रेस्टाउं पीआ थेछरी थे अगवाई होटल आए है तो खाली रेस्टरान तो आई नहीं है जो खाली बैंक्विट में खाना आगा कर चले जाएं काड ली आए की काड इसली उन्होंने ग्रांड किया है क्यूंकि आपको इतना प्रेस्ट वांधर को बेस्ट रूम दिखा हूंगा अज प्रेसिडेंशल सो लेट्स गो ज्यादा तारी हो रही है और लगेगा पेड है पड़ नहीं है तो चलिए दूस चुके है रूम के अंदर अब हमारा ही कब जाए वो क्यूं है आपको दिखाते हैं कि आप देख सकते हैं रूम का डेजाइन साथ में आपको सबसे पहले तो चिल करने के लिए आते ही स्टोरेज के लिए आपके पास बैक्स के लिए रूप स्पेस है साथ में या पे बहुत अच्छा किंग साइज बैग इन्होंने प्रेजेंट किया हुआ है और किसी को नहीं बैटने के वाद आपको आगे लेके चलते हैं कुछ और स्पेशलिटी बिलाएंगे जैसे कि हाँ पर साथ में बात्रोब्स हैं अलग मज़ा आएगा स्पेशल फील लेंगे बातिंग में और वह इसके आएगी सौरी थोड़ी सी एको हो रही होगी पर एक बार आप किंग साइज बाट्टब का तो मजा लीजिए देखिए तो किता अमेजिंग साथ में क्यूबिकल भी है शावर के लिए अगर आपको बाट्टब में मज़ा नहीं आ रहा तो आप शावर भी ले सकते हैं साथ ही साथ एक टीवी कमता सेगिंड टीवी आ चुका है यहां बैटके देखेंगे यार अराम से ऐसे अराम से बैटके देखेंगे चिल होगे पूरा साथ ही में चेस बोर्ड भी है आपके प्लेइन टाइम है यह आपकी डाइनिंग टेवल है जहां पर आप अपना फूड कर आ सकते हो कर सकते हो ओवरल आप एक बार गूम का व्यूस देखते देखते ठक जाओगे मैं दिखाते ठक जाओगा वा क्योंकि एक यहां का फर्स्ट व्यू आउं का बहुती व्यूडिफुल था संसेत हुआ है अभी अभी जस्ट तो देख सकते हैं यह तो फ़स्ट्न था, सेकेंड अब और अमेजिंग दिखाता हूं यह में दोर का विए आपको सोचा ता कभी कि ऐसा व्यू मिलेगा तो इसलिए ही पलासा होटल बहुत स्पेशल है प्लीज जल्दी से जल्दी आएं और इस रूम का मज़ा उठाएं आपकी कोई स्पेशल पार्टी हो स्पेशल नाइट हो स्पेशली समझ गए ना तो उनके लिए रूम बिल्कुल ऑसम है आप अपना आउटिंग प्लैन कर सकते हैं वीकेंड प्लैन कर सकते हैं यहां पर सो प्लीज जल्दी प्लाजा होटल आएं अब आपको बैंक्वेट और फूट दिख सबसे बेस्ट रूम को रिव्यू करने के बाद हम आये हैं मुझे बहुती सुन्दर बैंक्वेट को रिव्यू करने सुन्दर इसलिए मैं एक बार लाइट्स देखिए उपर की कि ऐसी लाइटिंग मैं या ऐसा मेरे को तो नहीं लगता कहीं मिलेगा सो यह इनका फर्स बैंक्वेट है अराना वन ऐसे एक और अराना टू है और टोटल ऐसी 6 बैंक्वेट्स है अलग-अलग नाम से एंड ओल बेस्डार ओन प्लांट्स जो प्लांट्स के उपर है सारे न लग से आपको बस यहां पर आना है बात करनी है और बुक करना है साथ में यह आप वॉल देख रहे हैं यह एक्च्वल नहीं है यह पार्टीशन है यह खुल जाएगा तो अराना वन और टू दोनों कंबाइन हो के अरूंड हंड़ अकॉमडेशन के लिए एनफ है और बहु बहुत ही नाइस नीम के साथ साथ इतना बड़ा और भाई आप वेडिंग कर सकते हैं लिटरली वेडिंग अपनी और साथ ही साथ वह सद्ने काता थाना रावन टू थाउजन काईस को अक्रमडेट कर सकते हैं कंट्रिबूटिटिंग ओल सो यह उनमें से सबसे बगेस्ट है अगर आप देखें तो यहां पे सिटिंग का है थोड़ा जादा फोकस आपको हम मेन इसका आउटलेट दिखाते हैं जहां पे डाइनियर अरिया लगेगा वह इससे भी जादा ब्यूटिफुल है तो यह है अश्मीरा एक चाहर नाम से ही प्यार हो गया है मेरे इतने ब्यू सब्सक्राइब के बीच में टेबल्स के और पस मैं तारीफ करी रहा हूं पर तारीफ करदर के अब लग रही है भूट तो फाइनली एक जगा बची है जो इक फूट ब्लॉगर के लिए सबसे पसंदीदा होती है वह है खाना खाना तो चलते हैं रेस्टरांट अब उसे कव है बहुत बड़ा होटेल है कवर करते करते हैं तो लेस्ट बहुत चुके हैं अपनी फाइनल डेस्टिनेशन अफ जो फूट ब्लॉगर्स के लिए सबसे बढ़िया या फूडी के लिए सबसे पसंदीतर जगा है इनके रेस्टरांट जिसका नाम है अमल टास जो एक कॉंट लग रहा है बार से देखने अंदर देखने के लिए तो बहुत जादा एक्साइटेट हूँ तो लेट्स गो अगा क्या आएक है कि अपने रखाल के अंदर और यह मैं सोची कि इतने से डाइनिंग में केरा से यहिए इनके प्राइवेटकमार्टमेंट्मेंट्स है इनके तूप apenas 10- soldier in 10 k sitting वाल पार्टिशन किया हुआ है और बहार एक फूर अच्छा डेस्टोंट है इसके वहने आपको शॉट्स डाल गया दिखाए है जो चलिए मैंनी मगाते हैं और फिर आपको बताते हैं कि क्या-क्या स्पेशालिटीज हैं तो आज सर्व करें आपका मैना विशेश हैं विशेश हैं वारे साथ जो आज हमें स्पेशली सर्व करें हैं तो एक बहुत ही ब्यूटिवल यार एक तो इनोने हर नेम प्लांट बेस पर रखखा है उसके बाद डेकोरेशन में हर चीज प्लांट से ही इंस्पार जैसे की कवर्स आप देख से हैं यह बहुत अच्छी वाइप देरा है एक पॉजिटिव एनरजी फीट बर रहा है तो सर आप कुछ अपने मैंनी देवार हों बताना चाहिए एक प्लावर देख रहा हूं आपके इस पर तो यह प्लावर का मनगा ने की यह हमारी स्पेशल में की है सर अच्छा मदलब आप मैन्यू स्प्रोल करेंगे तो आपको एसा एक यलोग अलगका फ्लावर देखेगा तो जिस पर भी यह हो तो यह आप ट्राई कर सकते हैं तो यह चीजे निस अपर तो आपके पास कौंटिनेंटल भी है सो जैसे कि मैं देख रहा हूं था जानी बिसे है प्ला पापडी केनेपी में बहुत ही इंट्रस्टिंग मैंधू है साथ में आप मुझे इक मेक्सिकन या पास्टा डिश कह सकते हैं तो चलिए और प्लेश करते हैं फिर आपको दिखाते हैं फूट के साथ यहां पर हमारे पास एक हैपी गुस्टमर का गुरूप है, आपको कैसा लगागा? काफी अच्छा है, अच्छा? क्लीनिंग बहुत अच्छी है, सर्विस बहुत अच्छी है, खाला भी बहुत अच्छा है आप आते रहते हो या फर्स टाइम आए हो? नहीं में सेकंड ताइम है, सब्सक्राइब कर देंगा है, तो आप हमारी टेवल देख सकते हैं, डिफरेंट कलर्स और दिफरेंट कल्चर्स का एक बहुत ही अच्छा संग्म है, क्योंकि यह मिडल इस्ट आ गया, यहां पर आपका मैक्सिकन प्लैटर आ गया, और यहां पर प कलर्स और कल्चर्स एक साथ है, तो आज इतनी ओसम टेवल को टेस्ट करते हैं आप और हम साथ में, मैं बता दूं, यह है यहां का बेग लजानिया, साथ में है यहां पर, एक मैक्सिकन प्लैटर जैसे मैंने बता है, इसमें आपको मैक्सिकन कुक्ड राइस होते हैं, फिर स्टेक्स होते हैं, बैसिकली पनी स्टेक्स, विच सम सॉस, और पासले, फ्रेंच वाइज वजितेवल्स है, और साथ में मेयोगे स्टेक, सॉस है, और फिर मेरा सबसे वसंददीता प्लैटर, फालाफल प्लैटर, तो अब हम सर्फ करते हैं, और हमारी सर्विस, बनलब कि टारिफ कर रूपति कम है, आपको हैंड सर्व करते हैं, आपको खुछ पर इसाज़ लेनी की जगतने हो, साथ में एक और और वेंचन है, की यह वेट वाइफ भी सर्व करते हैं, खाना खाने से पहले, आपके चाहे आप खाध हो गया ना भूल गया हूँ, आप साथ में स आपने गाता रिव्यू करो तो इसलिए आप रिव्यू कर रहा हूं तो स्टार्ट करता हूं मैं पास्ता से बेक लजानिया मीन्स सो यह रहा इनका एकदम चीज से जब उन्होंने सर्फ किया ना मैं गलती से सर्फ करता हूं दिखाना भूल गया पर बहुत अच्छे से सर्फ किया और साथ में बहुत चीजी है अगर मैं आपको डिस्क्राइब करूं क्या होता है पास्ता शीट्स होती है जिससे आपका नॉर जिस शीट की में बात करना हो देखे यह शीट होती है अगर यह शीट थोड़ी सी भी मोटी हो जानिया टेस्ट अला आता है क्यूंकि फिर सॉस का फ्लेवर निया पाता साथी मैं लसानिया को बहुत बढ़ा पैन हूं क्यूंकि इसे बनाना भी बहुत मुश्किल है पाहा र जिनको यह ना कि पीज़ा में एक्स्टा चीज चाहिए उनके लिए लजानिया यह क्योंकि आप देखेंगे चीज कितना सारा है तो वह यह चीज का इसनम ब्लास्ट आता है और मस्ट्राइड एश है भाई है और टेस्टी रखती है वहरे को साथ में हर पास्ते के साथ जालिक ब्रेट सौट ऑफ है क्रंची एक्डम साथ में पुसे पास्ले इनों स्प्रिंकल किया है धनिया नी पास्ले दोनों में डिफ्रेंस होता है दो कॉलिटी बताता है कि आप आरे हो ताइम और पेमेंट सबसे बड़ी बात है मनी दोनों चीज आप लगा रहे हो तो इस प्लैटर इस फलाफल तो आज मैं आपको फलाफल से इंट्रोडियूस कराता हूं अभी लजानिया से किया तो फलाफल बेसिकली एक मिडल इस्टन डिश है जो चिक्पीस यानि आपके छोले चने जो आप बोलते हों से बनती है इसमें वही मसाले होते हैं आपके इंडि इटावरेट कहा जाता है और साथ में इसके अलावा जो यह आप उपर से सांस देख रहे हैं इसे कहते हैं हुमस इस पर ओलिव ओल ड्रिजल करके बहुत अच्छा फ्लेवर लाता है तो चलिए अब प्राय करते हैं अपना वाई फोक है सब कुछ है पर हम हैं फोड़े ग्र बेसिकली यह जाने जाता है अपनी गार्लिक फ्लेवर के लिए जो आता है इसे मैं हमस से बहुत अच्छा गार्लिक का पंच आ रहा है और मैं गो ना काश यह मुझे पढ़ने घर में पहले होती यह सारी चीजे क्योंकि मैं असली फूड़ी इन ही चीजों की वज़े से बन आया तो मेरे को अलग-अलग चीजे ट्राय करना और टेस्स करना बहुत अच्छा लगता है भाई लास्पाइप फॉर फलापल चेर्स आप सभी के साथ जो इसमें क्रिस्पिनेस है क्रंच और साथ में गार्लिक का फ्लेवर बहुत अच्छा और गार्लिक से मेरे को याद आया देखें यह अकंपनिमेंट्स में भी चिली ओईल गार्लिक ओईल सब चीज सर्फ करते हैं आप पीजा मगेंगे तो उस पे गार्लिक ओईल डिजर कर जरना बहुत अच्छा लगता है और अलेवाइल अलेवाइल यह साथ में सीजनिंग से पास्ता बिसिकली तो आप चाइनीज ओर करेंगे चाइनीज के सारे अकंपनिमेंट्स हैं कॉंडिमेंट्स हैं यह चीज और की हमने इटैलियन पास्ता मैक्सिकल से तो यह सारी चीज हम लाइंगे तो हर चीज का धियां डख दा रहा है तो अब लास्टो चीज ट्राइने अपना मैक्सिकन से शेयर चलता है तो अब हम अपने लैट के लास्स चीज पर आए हैं यहां पर हमारे पास है मैक्सिकन राइस हैं तो भैशिय स्टार्ट करना चाहूँगा एक्तम स्पाइसी राइस है जैसे होने चाहिए है साथ में यह देखें बस जड़ागा स्पून डाला और वो तूट गया बुरा यह मस्टर्ड सॉस में ग्रिल किया हुआ कार्णी जाड़ी पणिटयर जो एक अहां मेल पार्ट ऑफ दानी चाहिए लगाशन तो वह चीज आते है राइस से एक मेल बॉड्डी ओती है बूड़ी ओती है या तो पोटेटो जो मैंश पोटेटो दो या फिर यह है साथ में पोटेटो की चीज कूरी गरने के लिए अपर प्राइज है और फिर में वेजटेबल से हैं एक चुली यह टाइप का पनीट मैं फॉर्स ताइम ट्राइब रहा हूं यह आ रहा है इसमें मस्टर्ड का जो जैसे बताया सर्थ जो जिन्होंने सर्फ किया कि बहुत ही मस्टर्ड में कोट करके इस अच्छा से ग्रिल करते हैं सो कहते है न सर्फो की वो घास आती है वो तेज पन आता है तो वो चीज आ रही है इसमें तो मैं वेजटेबल स्टाइबल से मिक्स वेजटेबल से बिसिकली ब्रॉकली है जुकीनी है आपका बेल पैपर है तो यह तो वेजटेबल से ओलिवाल में सॉर्टेट यह थोड़ा फेंसी चीज होगी लेकिन जो इसकी पनीर वाली पैटी है ना बहुत अच्छी है साथ में फ्राइज भी है पर में एक बात फिर से कामगा बाई जो इनकी हमस है ना जो काल्डिक का पंच है बहुत अच्छा है तो अब हम यह सब फिनिश करते हैं फिर में आप से इस एंड टाइप सो बिना डेजट के साथ कैसे एंड कर सकते हैं तो वी आर एंडिंग वेदा ब्राउनी विद आइस्टीम एकदम होट ब्राउनी और चेल आइस्टीम विद सम चॉकलेट साथ और यह चेल्स बहुत ही ब्राउनी है और जो चॉकलेट सिरब का स्वाज आ रहा है और साथ में जो आइस्टीम है बेसिक वनिला आइस्टीम है पर चिल्ड है जो इसके साथ होनी चाहिए और वालनेट ब्राउनी है तो वालनेट की क्रंचिनस आ रही है तो साथ में ब्राउनी कुछ कहते है ना पजी ब्राउनी यानि बहुत जादे डीप यानि उसमें चॉकलेट और जो आप फ्लेवर डालना चाहिए वह बहुत अच्छे से वह है लास्ट आप दा वीडियो तो थेंक्ट यू सो मच और अभी तो एक बात और घड़नी आपसे तो मिलते हैं पारा रिव्यू पलास्य होटेल और साथ में एमेल टास रेश्टरॉन इनका बहुत ही अच्छा खाना जिसकी मेरे को उमीद थियार में एक्स अप्टेशन लेके आया था और वो फुल्फिल हुई है खाली खाने से ही नहीं इनकी जो सर्विंग की वो तरीके हैं कि खुद सर्व करते हैं ग्रीट करते हैं जो यहां के रेश्टरॉन में जाए मिस्टर राहूल उनकी पूरी टीम ने मेरे को बहुत अच्छा एक मतलब डैटिटीट दिया म बहुत ज़रूरी होता है रेश्टरॉन में आने के बाद आप कमफर्ट फील करें साथी साथ आउट्डोर सिटिंग दियां कि मैं वो भी वता दू एक आउट्डोर सिटिंग है वो लांजस बने हुए तो आप उनमें बैटके खाना हैंगे ना वह तो और भी कूल लगेंग सब्सक्राइब शेयर लाइब तीनों काम हर बार नहीं बोलता अब की बार प्लीज कर देना क्यूंकि आज तक मैंने कभी नहीं बोला यह आपकी डिमांडेड वीडियो है भले ही मैंने बनाई है आपके लिए तो चलिए मिलेंगे फिर से थैंक्स पर वाचिंग प्लीज शे झाल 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 टंट जामेंगेड़ लूण तूस घरन कर तेड